नमस्कार दोस्तो अभी अभी दू मिनट पहले की सबसे भड़ी हैरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है पटना जंग्सन पर अचानक चलने लगी असलील फिलम रेलवे अधिकारियों ने लिया बड़ा एक्सन दोस्तो रहीवार सुबै पटना जंग्सन के प्लैटफोरम पर लगे दरजनों टीवी स्कीन पर अचानक असलील फिलम दूस्तो चल गई थी जिसके बाद यात्रियों को सरमसार होना पड़ा है प्लैटफोरम पर महिलाए और कुछ लोग अपने बच्चों के साथ यात्रा करने के लिए ट्रेन का इंतिजार कर रहे थी लेकिन अचानक ये घटना हो गई है यात्री अक्रोसित हो गए ही इसकी सिकात की गई है आरपिय अपने ततकाल फौन करके सम्मंदित एजनसी को कहकर बंद करवाया इस मामले में रेलवे अधिकारियों ने बड़ा एक्शन लिया है इस सम्मंद में जो जानकरी सामने आई है उसकी अनुसार ये कहा जा रहा है कि करीब तीन मिनट तक असलील फिलम चलती रही अगर सिकात नहीं की जाती तो पता नहीं क्या होता इस पूरे मामले में विग्यापन एजनसी पर आरपीय पोस्ट में फायार दर्ज की गई है डियारेम प्रबात कुमार ने एजनसी पर जिर्माना लगाया है बलेक लिस्ट करने का भी निर्देश दिया है इतना ही नहीं बलकि करार भी समाप्त करने का निर्देश दे दिया गया है मतादे कि पतना जंगसन के लगवक सभी प्लेटफोरम पर दरजनों टीवी इसकी लगे हैं ताकि ट्रेन की सूजना यात्रियों को दी जा सके हलांकि रहेवार को यह घटना जोस्तों कोई पहली बार नहीं हुई है इससे पहले भी इस तरह की घटना सामने आ चुकी है उस समय अधिकारियों को बाद में इसकी जानकरी मिली थी इस बार तुरंद पता चलते ही रेलवे की और से कार्रेवाई की गई है इस पूरे मामले में कुछ अधिकारी सुबह 9 बज़ कर 56 मिनट से लेकर 9 बज़ कर 60 मिनट तक सिर्व प्लैटफरम नंबर 10 पर इस घटना को बता रहे ही तो वहीं कुछ यात्रियों ने एक नंबर प्लैटफरम पर ऐसी घटना की बात कर रहे ही अब इस मामले में एजेंसी के दो सी कर्मियों पर कार्रेवाई करने की बात कही जा रही है अब तक कि सबसे बड़ी ख़बर दुस्तों इस वक्त आ रही है बिहार की राईधानी पतना से जहां तीन मिनट तक असलील फिलम चली है उसके बाद यात्रियों में हडकम मच गया है फिलाल पुलिस मामली की जाच कर रही है